Hello everyone, welcome and welcome back to my channel. मैं हूं आप लोगों की tarot reader and astrologer Aditi Bharati. आज मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए चेक करने वाली हूँ कि अगर आप करंटली किसी कनेक्शन में हो, अगर आप किसी रिलेशनशिप में हो, तो आप और आपके partner कितने ज़्यादा Compatible हो। ये आज का क्वेश्चन है और आज pickacard reading भी मैं करने वाली हूँ क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के लिए रिजोनेट हो, इसीलिए मैं pickacard reading करने वाली हूँ। और बहुत लेंदी रीडिंग भी नहीं होगी, एकदम जो आप लोगों के लिए इस वक्त में जानना ज़रूरी है वही मैं आप लोगों के लिए यहाँ पर निकालने की कोशिश करूँगी। ओके, कार्ड को मैंने ऑलरेडी शफल करके सेट कर दिए है। आपको यहाँ पर इन दोनों में से किसी एक कार्ड को पिक करनी है इंट्यूटिवली, और मैं आपको बताऊंगी आपकी एनर्जी क्या है, आपके partner की एनर्जी क्या है। उसके साथ रिलेट करते हुए अगर वो रेजोनेट होती है आपके साथ तो आप ज़रूर से ये चेक कीजिए कि आप दोनों कितने ज़्यादा Compatible हो। और साथ में ये भी मैं आप लोगों के लिए चेक करूँगी कि आने वाले टू मंथ्स आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रही है, आने वाले टू मंथ्स में इस कनेक्शन में क्या कुछ हो सकता है। ओके, तो चलिए रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। टाइम स्टैम्प मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और मैं स्टार्ट करूंगी pile number वन से। हेलो pile number वन, अगर आप लोगों ने पिक किया है ये वाला कार्ड तो चलिए चेक कर लेते हैं आप लोग कितने ज़्यादा Compatible हो, आप अपने partner के साथ कितने ज़्यादा Compatible हो। सबसे पहले चेक करते हैं आपकी एनर्जी, आपके partner की energy and next two month. Okay, तो यहाँ पर आपकी एनर्जी में जो शो हो रहे हैं, आप लोग हाईली इंट्यूटिव पर्सन हो और आप लोग स्पिरिचुअल भी हो, कुछ आप प्रैक्टिस भी करते हो, ऑकल्ट साइंस से जुड़ी हुई हो सकती है, आप कुछ प्रैक्टिस करते हो, Tarot भी हो सकता है आप करते हो, या Astrology से जुड़ी हुई कुछ भी ऑकल्ट साइंस से जुड़ी हुई आपकी हो सकता है, इंटरेस्ट भी है और आप कुछ प्रैक्टिस भी करते हो। और आपकी जो नेचर है ना वो थोड़ा मिस्टीरियस है, आप सब कुछ ओपन नहीं करते हो दूसरों के सामने, और इमोशनल तो आप हो लेकिन आप उसको शो नहीं करते हो, या फिर इमोशंस के फ्लो में आप अपने लाइफ के कोई डिसीजंस नहीं लेते हो। यहाँ पर आपकी कुछ ऐसी एनर्जी शो हो रही है। एक हाई प्रीस्टेस की एनर्जी बहुत ही हायर वाइब्रेशन होती है, तो यहाँ पर डेफिनेटली अगर आप लोगों ने इस पाइल को पिक किया है तो आप लोगों की एनर्जी बहुत हाई है और आप में साइकिक एबिलिटीज़ भी हो सकती है। आपकी इंट्यूटिव पावर बहुत हाई है, आपकी कही हुई बातें आपकी जो सिक्स सेंस है वो बहुत स्ट्रांगली वर्क कर जाती है। ओके, यहाँ पर कुछ ऐसी एनर्जी शो हो रहे हैं। आपको हो सकता है ये लगता हो कि ये जो आप दोनों की कनेक्शन है ये कोई स्पिरिचुअल कनेक्शन है और आप अपने partner से जो मिले हो, आप दोनों की मिलने का कोई पर्पस है। ओके, ऐसी आपकी फीलिंग्स है इस कनेक्शन को लेकर। अगर मैं यहाँ पर आपके partner की बात करूँ तो यहाँ पर आपके partner की कुछ ना कुछ पास्ट है। ये एकदम न्यू आपके साथ कनेक्शन में नहीं है। इनकी पास्ट में कुछ हुआ है इनके साथ, कोई कनेक्शन इनकी टूटी थी पास्ट में, बहुत ख़राब सिचुएशन में ये स्टक हो चुके थे, उसके बाद आपके साथ कनेक्शन बनी, इनको लव लाइफ में एक दूसरा मौका मिला। ओके, यहाँ पर जैसे कि लव लाइफ में इनको कोई सेकेंड चांस मिली है, एक बार कम्प्लीटली सब कुछ खो जाने के बाद दोबारा इनको वो लव, वो कनेक्शन मिली है। ओके, और इसीलिए ये डिवाइन से बहुत ग्रेटफुल है और इस कनेक्शन को एक ब्लेसिंग्स की तरह देखते हैं। ओके, और साथ में यहाँ पर कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकती है कि यही आप दोनों की जो कनेक्शन है इसमें ही पहले आप दोनों एक बार अलग हो गए थे या फिर आप दोनों की कनेक्शन किसी वजह से नहीं आगे बढ़ पाई थी, एक स्टक वाली सिचुएशन, कम्प्लीटली ब्रेकअप वाली सिचुएशन आप दोनों ने फेस की है। उसके बाद आपके partner ने बहुत प्रेयर्स किया है, बहुत चाहा है आपको, तब जाकर इस कनेक्शन में इनको दोबारा मौका मिला है। यहाँ पर एक रिबर्थ वाली एनर्जी है, जैसे इस कनेक्शन में इनको कोई दूसरा मौका मिला है या फिर लव लाइफ में इनको दूसरा मौका मिला है। कुछ ऐसे सिचुएशन आपके partner के साथ शो हो रहे हैं। करंट सिचुएशन में ये इस कनेक्शन को लेकर बहुत होपफुल भी है और साथ में ग्रेटफुल भी ये है। तो क्वेश्चन ये है कि आप दोनों कितनी ज़्यादा Compatible हो। यहाँ पर आप दोनों में कनेक्शन बॉन्ड तो बहुत स्ट्रांग है, आप दोनों एक दूसरे की केयर करते हो और आप दोनों जब एक दूसरे के साथ होते हो ना, वो आप दोनों बहुत इंजॉय करते हो उस टाइम को, जैसे कि एक दूसरे में खो जाना, एक स्ट्रॉन्ग सोल बॉन्ड आप दोनों में शो हो रहे हैं यहाँ पर। ओके, और जब आप दोनों साथ होते हो आपको कोई अलग एनर्जी हिट नहीं करती है, आप दोनों एक दूसरे की एनर्जी में बर्न हो जाते हो कम्प्लीटली। तो यस, आप दोनों Compatible तो हो, आप दोनों डेफिनेटली एक दूसरे के लिए बने हो, एक दूसरे के साथ हाईली compatibility है आप दोनों की और आप दोनों की माइंड सेट भी बहुत हद तक मैच होती है और आप दोनों एक दूसरे को कंप्लीट करते हो। कुछ ऐसी एनर्जी यहाँ पर शो हो रही है। इमोशनल बॉन्ड आप दोनों में स्ट्रॉन्ग है और एक पैशन भी है इस कनेक्शन में, आप दोनों एक दूसरे को लेकर पैशनेट भी हो और आगे एक फ्यूचर की तरफ पॉजिटिव अप्रोच भी है आप लोगों की। ओके, तो यस, अगर आप लोगों ने पिक किया है PILE 1 तो आप दोनों स्ट्रांगली Compatible हो, आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हो, मैं ऐसा कह सकती हूँ। तो यहाँ पर आगे के जो टू मंथ्स होंगे उसमें क्या हो सकता है, आ, उसमें क्या सिचुएशन हो सकती है, चलिए थोड़ा मैं चेक करना चाहूँगी।
एक कार्ड मुझे क्लैरिफाई करनी है। यहाँ पर हो सकता है आप दोनों की कनेक्शन में अदर इन्फ्लुएंस है, ओके? आप तो मुझे लग रहे हो बहुत हाईली इंट्यूटिव हो और आपको दूसरे के बारे में एक सिक्स सेंस आपकी वर्क करती है, तो आप दूसरों को अच्छे से समझ जाते हो कि किसकी क्या इंटेंशन है। लेकिन आपके जो partner है वो शायद से ये नहीं समझ पाते हैं और इनको ना मैनिपुलेट करना, बातों में उलझाना बहुत इजी है, इनकी ब्रेन वॉश करना बहुत इजी है। यहाँ पर कुछ ऐसी एनर्जी शो हो रहे हैं। हो सकता है आपके partner को ऐसा नहीं लगता हो कि आपके partner मैनिपुलेट हो जाएंगे। आपके partner को हो सकता है ऐसा लगता हो कि ये तो बहुत पावरफुल है, ये बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी के है, इनको ईजिली मोल्ड नहीं किया जा सकता है। लेकिन ट्रूथ एक्चुअली में पूरा उल्टा है, ओके? इनको ईजिली कंफ्यूज किया जा सकता है, इनको ईजिली ब्रेन वॉश किया जा सकता है। तो नेक्स्ट टू मंथ में हो सकता है कि आप दोनों के कनेक्शन में कुछ लोगों की इन्फ्लुएंस हो और आपके partner को कुछ लोग कंफ्यूज कर सकते हैं अपनी बातों से, हो सकता है आ, किसी नेगेटिव बातों से इनको इन्फ्लुएंस किया जा सकता है, ओके? तो आपके partner ये कंफ्यूजन में तो जाएंगे, इस कनेक्शन को लेकर, आपको लेकर थोड़ा ये कंफ्यूज्ड होंगे, लेकिन उसके बाद ये खुद से ही उस सिचुएशन को ओवरकम करेंगे, ये स्टैंड भी लेंगे। जो लोग भी आप दोनों की कनेक्शन के खिलाफ है या जो लोग भी आप दोनों की कनेक्शन को इजीली एक्सेप्ट नहीं कर पा रही है या फिर आ, कुछ लोग आप दोनों की कनेक्शन को ख़राब करने की कोशिश कर रहा है, उनके अगेंस्ट आपके पर्सन एक्शन लेंगे। एंड then आप लोग हो सकता है कि एक स्टेप और आगे बढ़ो। इस कनेक्शन में किसी तरीके की ग्रोथ आ रही है, आप दोनों बहुत दिन से जो चाह रहे हो वो होने वाली है। यहाँ पर ये शो हो रहे हैं कि जिस भी स्टेज पर आप लोग अभी इस वक्त हो उससे आप लोग आगे बढ़ेंगे, एक स्टेप और आप लोग आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट टू मंथ में। लेकिन उससे पहले कुछ ना कुछ यहाँ पर ऑब्स्टेकल आते हुए दिखाया जा रहा है और ये होगी आपके, आप दोनों के अलावा कुछ और लोग अगर इस कनेक्शन में इन्वॉल्व है तो उनके द्वारा इस कनेक्शन में कोई प्रॉब्लम आ सकती है, ओके? तो आगे आपके लिए एक अच्छा टाइम और आपकी कोई ना कोई विश फुलफिलमेंट वेट करा है नेक्स्ट टू मंथ में, ओके? तो यही है PILE 1 आप लोगों के लिए reading. यस, आप लोग हाईली Compatible हो और आगे इस कनेक्शन में बहुत पॉजिटिव थिंग भी वेट करी है आप लोगों के लिए। तो अगर ये reading आपके साथ रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching. Hello pile 2, अगर आप लोगों ने पिक किया है ये वाला कार्ड, चलिए चेक कर लेते हैं आपकी एनर्जी, आपके partner की एनर्जी, आप दोनों कितनी ज़्यादा Compatible हो और नेक्स्ट टू मंथ। चलिए, आपकी एनर्जी, आपके partner की energy and next two month. Okay, तो यहाँ पर जो शो हो रहे हैं, आप लोग इस कनेक्शन को लेकर बहुत एनर्जेटिक हो, बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक। ओके, आपकी एक्सपेक्टेशंस बहुत कुछ है इस पर्सन से। ओके, और आपके लिए ये पर्सन आपकी पूरी दुनिया है। आप इनको बहुत चाहते हो अपनी लाइफ में, आप मैनिफेस्ट भी करते होंगे इस पर, पर्सन को और कंटिन्यूअसली इस पर्सन के बारे में आप सोचते हो। इस रिलेशनशिप में, इस कनेक्शन में आप इस पर्सन के बारे में कंटिन्यूअसली सोचते हो और ये पर्सन आपके दिमाग से कभी निकलता ही नहीं है। ओके, अगर मैं इस पर्सन की बात करूँ तो ये जो पर्सन है ना, ये थोड़े पास्ट में अटके हुए रहने वाले पर्सन हैं। ओके, और इनकी जो एनर्जी है जो राइट now show हो रहे हैं, पास्ट में कुछ लॉस इन्होंने फेस किया है रिलेशनशिप में और अभी ये कनेक्शन में आने के बाद, आपके साथ कनेक्शन में आने के बाद ये पास्ट की एनर्जी में ही स्टक है। मतलब इनकी हीलिंग कंप्लीट नहीं हुई है, इनको कोई रियलाइजेशन नहीं हुई है और ये आपके साथ एक न्यू कनेक्शन में आ तो चुके हैं लेकिन पास्ट के ऊंट के साथ। और अभी इनके लिए किसी को ट्रस्ट करना या किसी को फिर से वो लविंग एनर्जी देना, किसी के लिए फिर से एक्साइटमेंट फील करना इनके लिए डिफ़िकल्ट है। ओके, तो राइट नाउ ये बिल्कुल भी प्रिपेयर नहीं है कनेक्शन के लिए, लेकिन ये अभी आपके साथ रिलेशनशिप में है। ओके, इनकी एनर्जी कम्प्लीटली स्टक है पास्ट में, पास्ट की एनर्जी में ये कम्प्लीटली स्टक है। इनका दिल बुरी तरीके से टूटा था पास्ट में, या इनको कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी जिस वजह से ये बहुत हर्ट हुए थे पास्ट में। ओके, और ये ना इनकी रोमांटिक लाइफ में भी हो सकती है, इनकी फैमिली लाइफ में भी हो सकती है कि फैमिली लाइफ में इन्होंने कुछ लॉस देखे हैं, जैसे कि इनके पेरेंट्स के डिवोर्स हो जाना, पेरेंट्स का अलग हो जाना, पेरेंट्स से दूर हो जाना। ओके, किसी को खोने का गम इनमें है, दर्द इनमें है, वो पेन इनमें अभी भी है। ओके, वो उस एनर्जी से बाहर नहीं आए हैं, उस ट्रॉमा से ये बाहर नहीं आए हैं। इनके लिए किसी को ट्रस्ट करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। ओके, और अभी इस कनेक्शन में ऐसी एनर्जी है, आपके partner जो है उतना आपको एक्साइटमेंट जो है इस कनेक्शन को लेकर वो शो नहीं करते हैं। आप अकेले ही इस कनेक्शन को लेकर एक्साइटेड होते हो, आपका अकेला ही यहाँ पर एफर्ट होती है। आपके पर्सन जैसे कि इस कनेक्शन में कोई एफर्ट देने के लिए रेडी ही नहीं है। ऐसा नहीं है कि ये कहीं और जगह पर बिजी है या ये कुछ और कर रहे हैं, इनको आप पसंद नहीं हो, ऐसा कुछ नहीं है। बस ये स्टक है पास्ट की एनर्जी में या ये स्टक है अपनी पेन में। ओके, तो इसीलिए आप दोनों में मैच नहीं होती है, मेंटलिटी आप दोनों की मैच नहीं होती है। आप ओवर डूइंग हो, आप ओवरली एक्साइटेड हो, ऑप्टिमिस्टिक हो अपनी लाइफ को लेकर, ओके। आप आ, इस कनेक्शन को लेकर आपकी ड्रीम्स बहुत सारे हैं, आपके पर्सन से आपकी एक्सपेक्टेशन जैसे कि मैंने पहले भी कहा है बहुत सारे हैं, और यहीं पर जाकर आप लोगों की वो एक प्रॉब्लम आप दोनों में चली आती है, आप दोनों में मैच नहीं बन पाता है, ओके। और यहाँ पर ये सिचुएशन हो सकती है कि आप अपनी अपने सेल्फ का भी परवाह नहीं करते हो, अपने आप को प्रायोरिटी आप नहीं देते हो, आप अपने partner को अपनी लाइफ में हाईएस्ट प्रायोरिटी बनाकर रखे हो और आप खुद की भी वैल्यू नहीं करते हो, ओके। तो अगर ये क्वेश्चन है कि क्या आप दोनों Compatible हो, तो यहाँ पर आप दोनों की माइंडसेट मैच नहीं हो रही है या फिर आप दोनों की एनर्जी करंट सिचुएशन में मैच नहीं हो रही है। आगे हो सकती है अगर आपके पर्सन इस एनर्जी से बाहर आते हैं, अगर ये खुद को हील करते हैं, इनकी वुंड्स को जो है वो रिलीज़ करते हैं, तो डेफिनेटली आप दोनों में अच्छे कनेक्शन बन सकते हैं, ओके। लेकिन करंट सिचुएशन में आप दोनों में compatibility यहाँ पर शो नहीं हो रहे हैं। करंट सिचुएशन में यहाँ पर आपको खुद पर फोकस करने की ज़्यादा ज़रूरत है, खुद की रिस्पेक्ट करना, खुद को प्रायोरिटाइज करना, खुद को सेल्फ लव देना आपके लिए ये ज़्यादा ज़रूरत है, ओके। आप एक तरफा एक कनेक्शन में एफर्ट दे रहे हो, जैसे कि आप अकेले ही इस कनेक्शन को आगे लेकर जा रहे हो, आपके partner की कोई इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा नहीं शो हो रहे हैं, ओके। तो इस सिचुएशन में आगे की जो टू मंथ्स होंगे उसमें क्या हो सकती है, तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको डीप कुछ रियलाइजेशन हो सकती है, ओके। जैसे कि मैंने कहा आपको कि एक तरफ एक तरफा आपकी ही एफर्ट हो रही है, आप अपने इमोशंस के फ्लो में इतना ज़्यादा बहते हो, आपको आपके partner की जो डीप हिडन फीलिंग्स है वो आपको नहीं दिखती है, तो आपको कोई डीप रियलाइजेशन हो सकती है, आपको डीप अंडरस्टैंडिंग हो सकती है आपके साथ जिनकी भी कनेक्शन है उनका जो सिचुएशन है, उनके जो मैं कह सकती हूँ करंट एनर्जी है उनको आप समझ सकते हो डीपली, उनके साथ आपकी डीप अंडरस्टैंडिंग बनते हुए दिखाया जा रहा है, ओके। और आप कुछ रियलाइज़ तो डेफिनेटली करेंगे इस कनेक्शन को लेकर, आप खुद से ही समझ पाएंगे कि क्या आप दोनों Compatible हो या नहीं, क्या आप आगे बढ़ सकते हो या नहीं, या आपके सामने रिवील होगी। और यहाँ पर राइट now आप हो सकता है कि इमोशंस के फ्लो में बहुत ज़्यादा बहते हो, इमोशनल होकर डिसीजंस लेते हो, एक्शन लेते हो, तो उसको आप रेजिस्ट करने वाले हो, उसको आप कंट्रोल करने वाले हो, ओके। तो नेक्स्ट टू मंथ में आपका फोकस जो है अपने ऊपर होने वाली है, अपने आप की हीलिंग में, अपने आप को बैलेंस में लेकर आने में आपकी फोकस होने वाली है, ओके। और ये करने से हो सकता है आपके पर्सन भी खुद को हील करने लगे और आप दोनों के कनेक्शन आगे सही हो जाए, आपके partner भी इस कनेक्शन में एफोर्ट देना स्टार्ट करे, ये सिचुएशन हो सकती है। लेकिन कुछ सिचुएशन में आपको मेजर डिसीजंस लेना पड़ेगा। आपके सामने आने वाले टू मंथ में कोई uh, यहाँ पर ऑप्शंस आ सकती है आपके सामने, ओके, जहाँ पर आपको किसी एक बात को चूज़ करनी है, आपको कोई डिसीजन लेनी पड़ सकती होगी। चलिए, आप कुछ सिचुएशन को एक्सेप्ट करेंगे, जैसे कि आपके पार्टनर, हो सकता है आपको ऐसा, अम, आप ऐसा कंप्लेन करते हो कि उनकी एनर्जी ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं है आप दोनों की कनेक्शन में, तो आप उनको ना कम्प्लीटली एक्सेप्ट करने वाले हो। आने वाले टाइम में, आने वाले टू मंथ में ना आपकी अंडरस्टैंडिंग इस कनेक्शन को लेकर, आपके पार्टनर को लेकर और डीप होगी, ओके। और आप खुद को ट्रांसफॉर्म करते हुए दिख रहे हो यहाँ पर। अगेन एट, नंबर एट कितने सारे हैं देखिए। यस, आने वाले टाइम में इस कनेक्शन को बेटर बनाने के लिए आपकी एफर्ट होने वाली है, लेकिन ये एफर्ट ऐसा नहीं है कि ओवर एक्साइटमेंट में आप कुछ करे हो, ओवरली आप अपने पार्टनर के लिए खुद को एकदम सर्व कर रहे हो, आप अपने आप को प्रायोरिटाइज नहीं कर रहे हो, ऐसी सिचुएशन नहीं होने वाली है। आप खुद को ग्रो करवाएंगे और इस कनेक्शन की जो डीपर इमोशंस है उसको आप समझने की कोशिश करेंगे और इससे आप आपके पार्टनर के साथ थोड़ा और स्ट्रॉन्ग बॉन्ड क्रिएट कर पाएंगे। आप अपने पार्टनर के साथ डीप बॉन्ड फील कर पाओ, ओके। आने वाले टू मंथ में ये हो सकता है। कभी-कभी आपको हो सकता है कि आप होपलेस हेल्पलेस फील भी करते हो कि ये कैसा पर्सन है, ये तो जैसे कि इंटरेस्टेड ही नहीं है मेरे साथ इस कनेक्शन में, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपके पर्सन इंटरेस्टेड नहीं है, बस वो इस एनर्जी में ही नहीं है कि वो आपके साथ आ, इस कनेक्शन में आगे बढ़े या वो आप आपके बारे में सोचें, ओके। ये पास्ट की एनर्जी में इतनी ज़्यादा स्टक है कि यह भी उस एक्साइटमेंट को फील नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन आप यहाँ पर जो एफर्ट देने वाले हो आने वाले टाइम में, उससे आप जो चाहते हो इस कनेक्शन में वो आपको मिलते हुए दिख रहा है। आपकी जो ड्रीम्स है वो बहुत हद तक फुलफिल होगी आने वाले टू मंथ में, ओके। और आप खुद को भी कंट्रोल करेंगे, आप खुद को भी और एक स्टेबल पर्सन में कन्वर्ट करने वाले हो। आप एक बेटर पर्सन में कन्वर्ट होंगे जिसका इम्पैक्ट आपकी रिलेशनशिप में पड़ने वाली है, ओके। तो यही है PILE 2 आप लोगों के लिए रीडिंग। अगर रेजोनेट हुई है आपके साथ तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.